नमस्कार, चार का चक्रव्यूह देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सबा शाहिद शेख। नेता हो या अपराधी, आतंकी हो या जिहादी, जो भी गलत करेगा वो चक्रव्यूह के चक्र से नहीं बचेगा। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, एक एक करके पूरी डिटेल में इनके गुनाहों का काला चिट्ठा खोलूंगी। तो चलिए बताते हैं आज के वो कुछ नाम जो चक्रव्यूह के चक्र में आ गए। वो है Gyanvapi Masjid, दूसरी खबर में बात Mukhtar Ansari की, तीसरी खबर में बात आतंकी की, चौथी खबर में बात धर्मांतरण की। सबसे पहले बात Gyanvapi Masjid की। उत्तर प्रदेश में वकीलों की हड़ताल की वजह से इलाहाबाद हाईकोर्ट में ज्ञानवापी मामले में सुनवाई नहीं हो सकी। इस मामले में ना तो याचिकाकर्ता और ना ही बचाव पक्ष की ओर से कोई वकील अदालत में पेश हुआ। हाईकोर्ट ने ऑनलाइन माध्यम से सुनवाई की व्यवस्था शुरू की है। Chief Justice Pritinker Diwaker की अदालत ने वकीलों की हड़ताल की वजह से ऑनलाइन माध्यम से सुनवाई की अनुमति दी है, लेकिन किसी वकील के पेश नहीं होने की वजह से कोर्ट ने इस मामले में सुनवाई की अगली तारीख 18 सितंबर तय की है। वाराणसी की अदालत में दायर वाद की पोषणीयता को इलाहाबाद हाईकोर्ट में चुनौती दी गई है। दरअसल मूल वाद में उस जगह पर मंदिर बहाल करने की मांग की गई है जहां वर्तमान में Gyanvapi Masjid मौजूद है। अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी की ओर से दायर इस याचिका में Gyanvapi Masjid का 2021 में एक अधिवक्ता की अध्यक्षता वाले आयोग की तरफ से सर्वेक्षण करने के वाराणसी की अदालत के निर्देश को भी चुनौती दी गई। वहीं इससे पहले 28 अगस्त को मुख्य न्यायाधीश Pritinker Diwaker की अदालत में जब इस मामले में सुनवाई शुरू हुई थी तो अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी ने इस बात का उल्लेख किया था कि हाईकोर्ट की एकल पीठ की ओर से इस मामले में सुनवाई पूरा कर फैसला सुरक्षित रख लिया गया है। ऐसे में उस पीठ की ओर से फैसला दिया जाना चाहिए। हालांकि Chief Justice ने कहा था कि हाईकोर्ट के नियमों के मुताबिक जब किसी मामले में सुनवाई पूरी होने के बाद भी फैसला नहीं दिया जाता है तो मुख्य न्यायाधीश के पास उस मामले को किसी अन्य पीठ के पास भेजने या स्वयं उस पर सुनवाई करने का अधिकार होता है। दूसरी खबर में बात Mukhtar Ansari की। पूर्वांचल के बाहुबली Mukhtar Ansari को जान का डर सता रहा है। उसने हत्या की आशंका जताते हुए कोर्ट से जेल में सुरक्षा व्यवस्था मजबूत करने की गुहार लगाई है। दरअसल Barabanki कोर्ट में बाहुबली Mukhtar Ansari की बांदा जेल से फर्जी एम्बुलेंस मामले में वर्चुअल पेशी हुई। कोर्ट को दी गई अर्जी में डॉन Brajesh Singh, सुंदर भाटी, त्रिभुवन सिंह के से खतरे की आशंका जताई गई। वहीं प्रार्थना पत्र में UP STF, जेल विभाग और पुलिस के आला अधिकारियों की अपराधियों से सांठगांठ का भी आरोप लगाया गया है। कोर्ट को बताया गया कि डॉन Brajesh Singh और सुंदर भाटी गैंग का खास बंदी रक्षक अजीत गौतम को सोनभद्र से बांदा जेल हत्या के लिए भेजा गया ताकि Brajesh Singh और त्रिभुवन सिंह के खिलाफ गवाही ना दी जा सके। वहीं Mukhtar Ansari के प्रार्थना पत्र पर एमपी एमएलए कोर्ट ने सुनवाई के लिए 27 सितंबर की तारीख तय की है। बार काउंसिल के आह्वान पर हड़ताल की वजह से कोर्ट में गवाही नहीं हो सकी। मुकदमे में अन्य आरोपियों की भी पेशी नहीं हो सकी। गौरतलब है कि Mukhtar Ansari की सरकार बनाम अलका राय के चर्चित फर्जी एंबुलेंस मामले में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पेशी हुई। Mukhtar Ansari ने कोर्ट को दी गई अर्जी में बताया कि UP Police, एसटीएफ, जेल आला अधिकारियों की मिली भगत से Brajesh Singh, सुंदर भाटी और त्रिभुवन सिंह हत्या करवाना चाहते हैं। इसलिए अदालत से अपील की जाती है कि जेल में सुरक्षा की मजबूत व्यवस्था करने का आदेश पारित करें। वहीं प्रार्थना पत्र में Brajesh Singh और त्रिभुवन सिंह के साथ अदावत और मुकदमे का भी जिक्र किया गया। आपको बता दें कि अर्जी में कहा गया कि डॉन Brajesh Singh का खास बंदी रक्षक अजीत गौतम Mukhtar Ansari की हत्या कर सकता है, इसलिए अब Mukhtar Ansari को जान का डर जेल में सताने लगा है। तीसरी खबर में बात आतंकी की। उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow को दहलाने की साजिश रचने वालों के खिलाफ राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA ने सख्त कार्रवाई करते हुए संदिग्ध आतंकी मिनहाज अहमद के घर पर कुर्की का नोटिस चस्पा किया है। Lucknow के दुबग्गा इलाके के अदनान पाली मोहल्ले में आतंकी गतिविधियों में लिप्त होने के आरोपी मिनहाज के घर पर मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में कुर्की का नोटिस चस्पा किया गया। दरअसल ये नोटिस गैर कानून गतिविधियों के प्रावधानों के तहत मिनहाज के दुबग्गा के मकान को कुर्क करने के लिए चस्पा किया गया। इस कार्रवाई के दौरान NIA और जिला मजिस्ट्रेट की टीम मौजूद रही। वहीं 11 जुलाई 2021 को यूपी एटीएस की टीम ने इसी घर से संबंधित आतंकी मिनहाज और मारियाउंग इलाके से उसके परिचित मशीरुद्दीन को प्रेशर कुकर बम और बारूद के साथ गिरफ्तार किया था। उसके घर से कई संदिग्ध दस्तावेज बरामद हुए थे। मिनहाज ने अपने कई करीबियों को भी आतंकी गतिविधियों को अंजाम देने के लिए मिशन में शामिल किया था, जिसमें मिनहाज के कई साथी अब भी फरार हैं। पुलिस ने खुलासा करते हुए बताया था कि आतंकी मिनहाज 15 अगस्त के मौके पर Lucknow को दहलाने की साजिश रच रहा था। पुलिस के मुताबिक आतंकियों ने जिस प्रेशर कुकर बम को तैयार किया था वो बेहद ही खतरनाक था। मिनहाज ने प्रेशर कुकर की बाहरी सतह पर डबल सेलो टेप से हजारों कीले और छर्रे चिपका दिए थे। वहीं धमाके के लिए अमोनियम नाइट्रेट और माचिस में चिपके मसाले को मिक्स कर गन पाउडर तैयार किया गया था। दरअसल इस गन पाउडर को कुकर में रखा गया था और टाइमर लगाकर उसका सर्किट प्रेशर कुकर की सीटी के वॉल्व में फिट कर दिया गया था। पुलिस ने बताया था कि करीब 11 घंटे के सफल ऑपरेशन के बाद एटीएस की टीमों ने दुबग्गा इलाके से मिनहाज और मारियान इलाके से मसीरुद्दीन को गिरफ्तार किया था। इसके बाद मामले की जांच NIA को सौंप दी गई थी। वहीं मकान आतंकी मिनहाज के पिता सिराज अहमद, मां बिल्किश फातिमा और भाई रियाज अहमद के नाम पर दर्ज है। इस पर कुर्की का नोटिस लगाते हुए मकान के खरीद फरोख्त पर भी रोक लगा दी गई है। चौथी खबर में बात धर्मांतरण की। उत्तर प्रदेश के Kanpur में एक चर्च के अंदर नाबालिग हिंदू के धर्मांतरण की कोशिश का आरोप लगा है। मामले की जानकारी मिलते ही Bajrang Dal के कार्यकर्ताओं ने चर्च के बाहर जमकर हंगामा किया। पुलिस ने घटना स्थल पर पहुंचकर हालात को काबू किया। दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ थाने में तहरीर दी है। दरअसल मामला Kanpur नगर जिले के थाना क्षेत्र स्वरूप नगर का है। दरअसल 17 साल एक नाबालिग ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई। शिकायत में पीड़ित ने बताया कि कुछ दिनों पहले उसे एक चर्च से ईसाई बनने का लालच दिया गया था। ये लालच चर्च के पादरी आनंद डेनियल ने दिया था। डेनियल पर आरोप है कि उसने नाबालिग को ईसाई बनने पर पचास हजार रुपए देने का लालच दिया था। इसके साथ ही पूरे परिवार के धर्मांतरण करने पर एक घर देने की बात कही थी। शिकायत के अंत में ये भी बताया गया है कि पीड़ित के बार-बार मना करने के बावजूद आनंद डेनियल उस पर लगातार दबाव बना रहा था। घटना की जानकारी मिलने पर Bajrang Dal के पदाधिकारी चर्च के बाहर पहुंच गए। उन्होंने आरोपी पादरी की गिरफ्तारी की मांग उठानी शुरू कर दी। वहीं Bajrang Dal पदाधिकारी कृष्णा तिवारी ने बताया है कि चर्च के अंदर आपत्तिजनक साहित्य बरामद हुए। तिवारी ने कुछ सीनियर अधिकारियों पर पादरी को संरक्षण देने का भी आरोप लगाया। उनका दावा है कि जब Bajrang Dal वाले और पुलिस टीम चर्च पर पहुंची थी तब आनंद डेनियल बार-बार अपना फोन निकालकर किसी सीनियर अधिकारी से बात कराने की कोशिश कर रहा था। बकौल तिवारी, आरोपी आनंद डेनियल दक्षिण भारत से किसी हिस्से से साल 2008 में आया था। फिर उसने एक मकान को धीरे-धीरे चर्च में तब्दील कर दिया। वहीं कृष्णा तिवारी ने बताया कि जब उन्होंने चर्च के रजिस्टर को देखा तो उसमें प्रार्थना के नाम पर आने वाले कई हिंदुओं के नाम दर्ज थे। तिवारी ने चर्च और पादरी पर गैर कानूनी धर्मांतरण में शामिल होने का आरोप लगाते हुए लोगों से कार्रवाई की मांग में सहयोग की अपील भी की है। इस शिकायत पर कानून नगर पुलिस के सीनियर अधिकारियों ने एसएचओ स्वरूप नगर को जांच और आवश्यक कार्रवाइयों के लिए निर्देश दिए हैं। एसीपी के मुताबिक दोनों पक्षों ने एक दूसरे के खिलाफ तहरीर दी है, जिस पर जांच चल रही है। अभी तक किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई। आरोपी पादरी पर उत्तर प्रदेश विधि विरोध धर्म संपरिवर्तन की धारा तीन बाय पांच एक के तहत एफआईआर दर्ज कर ली गई है। फिलहाल के लिए चार का चक्रव्यूह में इतना ही। देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।